कभी खुशी, कभी गम। अरविंद केजरीवाल को एक ही दिन में मिली बड़ी दो खबरें, एक गुड न्यूज़ तो दूसरी बैड। अरविंद केजरीवाल दिल्ली शराब घोटाला केस में तिहाड़ जेल में बंद है। अरविंद केजरीवाल के लिए आज का दिन कभी खुशी, कभी गम टाइप रहा। तिहाड़ जेल में बंद केजरीवाल को आज दो बड़ी खबरें मिली, एक गुड न्यूज़ तो दूसरी बैड न्यूज़। जी हाँ, अरविंद केजरीवाल को पहले तो झटका लगा, फिर कुछ देर बाद उन्हें राहत भरी खबर मिली। दरअसल हुआ यूँ कि पहले ईडी ने अमानतुल्लाह को गिरफ्तार कर लिया। यह आम आदमी पार्टी के लिए बड़ा झटका है। इसके कुछ देर बाद अरविंद केजरीवाल का एक करीबी जेल से बाहर आ गया। शराब घोटाला केस में vijaynair को सुप्रीम कोर्ट ने जमानत के अनुसार अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी के मुस्लिम फेस amantullakhan अब ईडी की गिरफ्त में है।
खबर दे दी।
वक्फ बोर्ड में हेराफेरी मामले में ईडी ने amantullakhan को सोमवार को अरेस्ट किया। करीब छः छः घंटे की रेड और पूछताछ के बाद ईडी ने एक्शन लिया। अब amantullakhan की राह भी तिहाड़ जेल की ओर जाती दिख रही है, जहां शराब घोटाला केस में अरविंद केजरीवाल पहले से बंद है। कि amantullakhan आम आदमी पार्टी में बड़ा नाम है। उन्होंने ओखला विधानसभा सीट से दो बार जीत दर्ज की है। अब ईडी उनसे पूछताछ करेगी और हेराफेरी में शिकंजा कसेगी।
इसके तुरंत बाद
अरविंद केजरीवाल को राहत भरी खबर मिली। सुप्रीम कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल के करीबी vijaynair को दिल्ली शराब घोटाला केस में जमानत दे दी। vijaynair करीब बाईस महीने से जेल में बंद थे। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद अब जेल से बाहर आएँगे। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपके पूर्व पदाधिकारी vijaynair दिल्ली शराब घोटाला केस से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में बाईस महीने से जेल में है, जिसमें अधिकतम सजा सात साल है। दिल्ली शराब घोटाला केस में अब बड़े नामों में केवल अरविंद केजरीवाल ही बच गए हैं, जो अभी भी जेल में हैं।
विजय।
vijaynair की जमानत से अरविंद केजरीवाल ने राहत की सांस ली होगी। उन्हें इस खबर से काफी सुकून मिला होगा। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली शराब घोटाला में जिस तरह से मनीष सिसोदिया, kkavitha और vijaynair को जमानत दी है, यह अरविंद केजरीवाल के लिए उम्मीद की किरण है। अरविंद केजरीवाल को ईडी मामले में सुप्रीम कोर्ट से जमानत मिल चुकी है। केवल सीबीआई मामले की वजह से ही अभी तक जेल में है। सीबीआई मामले में अरविंद केजरीवाल को अब भी जमानत का इंतजार है। क्या आपको भी लगता है कि यह सब एक खेल की तरह चल रहा है? कमेंट करके अपने विचार जरूर बताइए और ताज़ा अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहिए। Please subscribe. Thank you.